आज की वीडियो में हम देखेंगे conditional compilation in c। ठीक है, अब अभी तक हमने preprocessor अच्छी तरह से पढ़ लिया, प्री प्रोसेसिंग क्या होती है, preprocessor क्या होता है, preprocessor directives कौन कौन सी होती हैं, उनका बेसिक मैंने आपको बता दिया था। उसके बाद में हमने macro डेफिनेशन देखा था, फाइल इंक्लूजन देखा था। आज हम देखेंगे conditional compilation क्या होता है, ओके, और उनके लिए किन directives का यूज किया जाता है। ठीक है ना। conditional compilation का मतलब क्या होता है कि अगर हम चाहते हैं कि कोई जो पर्टिकुलर कोड जो है, सपोज ये वाली जो थ्री लाइंस हैं वो किसी पर्टिकुलर कंडीशन के सेटिस्फाई होने के बाद ही क्या होनी चाहिए, कंपाइल होनी चाहिए। ठीक है, मतलब अगर कोई पर्टिकुलर जो कंडीशन है वो सेटिस्फाई हो रही है तो ये तीन लाइंस कंपाइल हो, अदरवाइज कंपाइल ना हो, तो उसके लिए हम conditional compilation का यूज करते हैं। अब आपको लगेगा इसके लिए तो if else का यूज किया जाता है, लेकिन अगर हम if else का यूज कर रहे हैं तो उस केस में हमारा जो भी हमने, सपोज मैंने यहाँ पे इफ लिखा है और यहाँ पे जो भी कंडीशन दी और यहाँ पे स्टेटमेंट्स दिए हैं, ठीक है ना, तो ये conditional compilation नहीं, ये कंडीशनल एग्जीक्यूशन होगा। मतलब ये कंडीशन सेटिस्फाई होगी तो ये हमारी तीन लाइन्स जो है वो एग्जीक्यूट होंगी, अदरवाइज नहीं होंगी। लेकिन ये जो थ्री लाइन्स है ये कंपाइल तो होंगी ही होंगी, ठीक है। लेकिन conditional compilation में क्या होता है कि अगर हमने यहाँ पे जो कंडीशन दी है वो सेटिस्फाई नहीं हो रही है, फॉल्स हो रही है, तो उस केस में ये जो थ्री लाइन्स है वो कंपाइल ही नहीं होंगे। हम वेरीफाई भी करके देख सकते हैं, ठीक है ना। अभी वो हम देखेंगे कि कैसे वेरीफाई होगा कि ये कंपाइल हो रही है या नहीं हो रही है, वो भी हम देखेंगे। तो इसके लिए किस किस चीज़ का यूज़ किया जाता है, किन directives एंड स्टेटमेंट्स का यूज़ किया जाता है, तो एक आता है हमारा हैश if def, ठीक है। अब हर एक का हम मीनिंग देखेंगे, समझेंगे कि किसका क्या यूज है, ठीक है। हैश if def, ठीक है। अब हम कुछ भी ले रहे हैं, चाहे हम हैश if ले रहे हैं, हैश if def ले रहे हैं, उसकी जो एंडिंग है, पूरा जो एंड है, मतलब पूरा कोड लिखने के बाद लास्ट में हमें हैश एंड if लिखना ही होता है। इस चीज का आप ध्यान रखना, ठीक है ना। इसके बाद नेक्स्ट हमारा क्या आता है, और हाँ दूसरी चीज, हैश if def के भी अंदर हम हैश else भी यूज कर सकते हैं, ठीक है ना। तो हम यहाँ पे हैश else का भी यूज कर सकते हैं, सभी का हम यूज देखेंगे। फिर आता है हमारा हैश if, ठीक है, क्या आता है, सिंपल हैश if आता है, ओके। अब अगर यहाँ पे कोई पर्टिकुलर कंडीशन हमने दी है वो सेटिस्फाई हो रही है तो इसके अंदर हम जो भी स्टेटमेंट्स लिखेंगे वो एग्जीक्यूट होंगे, एग्जीक्यूट नहीं सॉरी कंपाइल होंगे, अदरवाइज कंपाइल नहीं होंगे, ओके। अब हम चाहते हैं कि इसके भी क्या आ जाए, हैश एल if आ जाए। जैसे हम क्या देते हैं, else if देते हैं, तो उसी तरह से डिसीजन मेकिंग में हम क्या देते हैं, else if देते हैं, तो वहां यहाँ पर क्या यूज होता है, हैश एल if का यूज होता है। किसका यूज होता है, एल if का। मतलब हम सेकंड कंडीशन यहाँ पे दे सकते हैं, फिर थर्ड कंडीशन भी देनी हो तो हैश एल if they सकते हैं, और फिर हम यहाँ पर भी हैश else का यूज कर सकते हैं। जब ये सारी कंडीशंस खत्म हो गई, डिसीजन मेकिंग जो भी था ये खत्म हो गया, तो लास्ट में हमें यहाँ पे हैश एंड if का यूज करना पड़ता है टू इंडिकेट कि ये जो है पूरा जो डिसीजन conditional compilation था वो क्या हो चुका है, खत्म हो चुका है, ओके। तो हम इन सभी का यूज आज के वीडियो में करेंगे, ओके। तो सबसे पहले हम स्टार्ट किससे करते हैं, हैश if def से स्टार्टिंग करते हैं।
इसका यूज, if def का यूज क्या होता है, देखो if defined, इसका मतलब क्या है, if defined. अब if defined का मतलब क्या है कि अगर हमने किसी पर्टिकुलर macro को अगर define कर रखा है, ऐसा हमें चेक करना है, तो हम इस डायरेक्टिव का यूज करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे लिख दिया है हैश if def और यहाँ पे मैंने लिख दिया है पाई, ओके। तो इसका मतलब क्या है कि मैं पूछ रही हूँ कि क्या पाई नाम का macro जो है वो defined है क्या हमारे प्रोग्राम में। अगर defined है तो हमें ये पर्टिकुलर स्टेटमेंट्स को क्या करना है, एग्जीक्यूट करना है, मैं ये बोलना चाहती हूँ, ठीक है। तो सपोज मैंने प्रोग्राम में यहाँ पे ऊपर define कर रखा है हैश define और यहाँ पे मैंने दे रखा है पाई और ये मैंने वैल्यू दे रखी है three point one four value दे रखी है या ऐसी कुछ भी वैल्यू दे रखी है, ठीक है ना। तो अब ये जो कंडीशन है ये क्या आएगी, ट्रू आएगी। If def पाई मतलब हम पूछ रहे हैं क्या पाई defined है क्या, तो हाँ पाई defined है, तो ये कंडीशन ट्रू हो गई। अब यहाँ पे मैं जो भी स्टेटमेंट्स दे रही हूँ वो एग्जीक्यूट होंगे। तो तो सपोज मैंने यहाँ पे क्या किया है कि सपोज ये मैंने ऊपर define कर दिया पाई, ठीक है। अब यहाँ पे हमारा क्या स्टार्ट हो रहा है, मेन फंक्शन स्टार्ट हो रहा है। क्या स्टार्ट हो रहा है, मेन फंक्शन स्टार्ट हो रहा है और यहाँ पर मैंने रेडियस दिया है टू, ओके। अब यहाँ पर हम एरिया भी दे देते हैं, ठीक है, या यहाँ पे फ्लोट करके हम एरिया दे देते हैं। आप फेयर प्रोग्राम बना देना, यहाँ पे सिर्फ मैं इसका आपको यूज बता रही हूँ। तो सपोज मैंने यहाँ पे दे दिया है float area is equals to, या मत दो, चलो इसको रहने दो, यहाँ पे मैंने ओनली रेडियस दिया है, ठीक है। अब यहाँ पर हम कुछ ऐसा कर सकते हैं, प्रिंट एफ एरिया जो है वो क्या है, एरिया is, और यहाँ पे परसेंट एफ, और डायरेक्टली हम यहाँ पे एरिया कैलकुलेट करके प्रिंट कर सकते हैं। कैसे, pi into R into R. मतलब हम ये बोल रहे हैं कि अगर पाई नाम का जो macro है वो defined है तो उस केस में इस तरह से आप एरिया कैलकुलेट कर लीजिए, ठीक है। अगर ऐसा नहीं है, हैश else अगर defined नहीं है तो हम क्या करें, यहाँ पे वापस प्रिंट एफ स्टेटमेंट दे दो, परसेंट एफ दे दो, और फिर हम खुद क्या दें, पाई की वैल्यू यहाँ पे प्रोवाइड करें। क्यों क्यों करें, क्योंकि भाई हमने पाई तो define किया नहीं है, तो यहाँ पे हम दे दें three point one four into R into R. तो अगर आपने पाई की वैल्यू दी होगी, ऊपर define की होगी, तो उस केस में, सॉरी यहाँ पे क्या आएगा, एंड if आएगा, तो उस केस में क्या होगा, ये वाला जो कोड है वो एग्जीक्यूट होगा, नहीं दी होगी तो ये वाला कोड एग्जीक्यूट होगा। अब आपको लगेगा भाई ये सारी चीज़ें तो हम कंपाइल टाइम हम खुद ही कोड टाइप कर रहे हैं, हम यूज़र से तो पूछ नहीं रहे हैं, तो उस केस में तो ये चीज़ें पता ही है ना भाई हमने पाई की वैल्यू दी है या नहीं दी है। तो इसमें अब यही चीज़ आती है कि फिर इस conditional compilation की ज़रूरत क्या है, क्योंकि ये सारी चीज़ें तो हम कंपाइल टाइम ही तो प्रोवाइड कर रहे हैं। यहाँ पर दूसरी चीज़ ये भी है कि यहाँ पे ये जो conditional compilation में यहाँ पे हम जो कंडीशन दे रहे हैं, चाहे हम यहाँ पर दे रहे हैं चाहे इफ़ में दे रहे हैं, यहाँ पे हम ओनली कॉन्स्टेंट ही दे सकते हैं, कोई वेरिएबल की चेकिंग नहीं कर सकते कि हमने एक ही वैल्यू यूजर से पूछी और फिर यहाँ पे हमने कुछ भी कंडीशन चेक नहीं कर सकते हैं।
तो फिर इसका सेंस क्या है? तो देखो पहला जो यूज़ है वो ये है कि मान लिया कि हम यहाँ पे दस बारह जो भी है स्टेटमेंट्स हैं, ठीक है। अब हम क्या करना चाहते हैं, उनको कमेंट करना चाहते हैं। उनको क्या करना चाहते हैं, कमेंट करना चाहते हैं, क्योंकि हमें पता है कि जब हम जो भी है यूज़र है उसको पूरा कोड है जिसके लिए भी हमने क्लाइंट के लिए कोड बनाया है हम उसको दिखाएंगे तो वो हो सकता है कुछ चेंजेस करवाए, आ, किसी भी किसी भी चीज़ के अकॉर्डिंग वो क्या करवाए, चेंजेस करवाए। तो हम क्या करना चाहते हैं कि किसी पर्टिकुलर कोड को कमेंट करना चाहते हैं एक तरह से, तो उसके लिए भी इसका यूज़ होता है। अब आपको लगेगा कमेंटिंग का ऑप्शन तो है ही ना, तो मान लिया कि यहाँ पे ये जो दस बारह स्टेटमेंट्स हैं, ठीक है ना, अब इसमें मैंने यहाँ पे ऑलरेडी दो कमेंट्स लगा रखे हैं। क्या लगा रखे हैं, ऑलरेडी दो कमेंट्स लगा रखे हैं, ठीक है। अब मैं क्या करना चाहती हूँ, इन सब पूरे कोड को ओनली कमेंट करना चाहती हूँ, डिलीट नहीं करना चाहती हूँ। तो उस केस में मैं फिर से तो कमेंट नहीं लगा सकती हूँ, तो बेटर क्या है, ये conditional compilation का यूज़ करें। तो होगा क्या, जैसे कि जिस चीज़ पे हमने कमेंट किया है वो चीज़ क्या होती है, कंपाइल ही नहीं होती है। आप कमेंट के अंदर कुछ भी लिख सकते हो। तो वैसे ही यहाँ पर अगर मैंने मान लिया कि ये कंडीशन क्या हो रही है, फॉल्स हो रही है, मान लिया ये कंडीशन फॉल्स हो रही है, तो ये जो चीज़ है ये एग्जीक्यूट होगी ही नहीं। आप वेरीफाई करके देख सकते हैं। कैसे वेरीफाई करेंगे, अभी हमने पाई को define कर रखा है, ठीक है ना, इसका मतलब ये वाला जो पोर्शन है ये कंपाइल होगा ही नहीं, कंपाइल ही नहीं होगा। कैसे वेरीफाई करें, आप ये सेमीकोलन हटा दो, हटा दो ये सेमीकोलन। अब आप इस चीज़ को कंपाइल करके देखो, इस कोड को कंपाइल करके देखो, कोई एरर नहीं आएगी। लेकिन अगर यही चीज़ आपने if else के अंदर दी होती तो यहाँ पर एरर आती, ठीक है ना। तो हमें क्या पता चला कि यहाँ पर ये वाली जो चीज़ है कंपाइल ही नहीं हुई है, तभी ही एरर को चेक ही नहीं किया गया है, ठीक है ना। इसी तरह से आप यहाँ पे इस चीज़ को हटा दीजिए, ठीक है, हैश define पाई को हटा दीजिए, या इसको अनडिफाइन भी हम कर सकते हैं, वो हम बाद में देखेंगे। इसको अनडिफाइन कर दीजिए। अब इसके बाद ये वाला सेमीकोलन हटा दीजिए, कोई एरर नहीं आएगी। क्यों नहीं आएगी? क्योंकि ये कंडीशन फॉल्स हो चुकी है। ये कंडीशन फॉल्स है मतलब ये वाली चीज़ कंपाइल होगी ही नहीं। आप ये चेक करके देख सकते हो, ठीक है ना। दूसरी चीज़ क्या होती है, conditional compilation का यूज़ क्या होता है कि अगर हम किसी मशीन डिपेंडेंट, मतलब हम कोई जो कोड है वो मशीन डिपेंडेंट है, मतलब अगर ये पर्टिकुलर मशीन है तो ये कोड यूज़ होना चाहिए, अगर वो पर्टिकुलर मशीन है तो ये कोड यूज़ होना चाहिए, ये पर्टिकुलर मशीन है तो ये कोड यूज़ होना चाहिए। तो उस केस में जो है conditional compilation का यूज़ किया जाता है ताकि कंपाइल होते टाइम कोई एरर ना आए। अब नेक्स्ट हम hash if hash elif का यूज़ किस तरह से कर सकते हैं, ठीक है। तो सपोज मैंने यहाँ पे दिया है एक macro define किया है हैश define, और फिर यहाँ पे दे दिया है टेस्ट is less than या test is equals to five, या कुछ भी आपको जो भी देना है वो हमने दे दिया है, ठीक है ना। इसके बाद में प्रोग्राम में, हमारे प्रोग्राम में हमें कुछ इस टेस्ट की वैल्यू के अकॉर्डिंग ही क्या करना है, कंपाइलेशन करना है। टेस्ट के अकॉर्डिंग ही क्या करना है, कंपाइलेशन करना है। तो उस केस में हम कुछ इस तरह से देख सकते हैं। कैसे दे सकते हैं, हैश If, हम क्या दे रहे हैं, हैश if. अब यहाँ पे कंडीशन बिल्कुल वैसे ही आती है जैसे हम if else में देते हैं, ठीक है। तो हमने लिख दिया अगर जो टेस्ट की वैल्यू है वो क्या है, equals to equals to five है, तो ये वाला पर्टिकुलर जो स्टेटमेंट है वो एग्जीक्यूट होना चाहिए। अब आपको जो भी प्रिंट करना है आप यहाँ पे प्रिंट कर सकते हो, चाहे आप टेस्ट की वैल्यू चाहो वो भी प्रिंट कर सकते हो, ठीक है। अगर ऐसा नहीं है, हैश एल if, अगर टेस्ट की जो वैल्यू है वो क्या है, लेस देन फाइव है, तो उस केस में ये वाला पर्टिकुलर स्टेटमेंट या ये वाले पर्टिकुलर, आप चाहो तो यहाँ पे दो तीन स्टेटमेंट्स भी दे सकते हो। आप चाहते हो कि नहीं हम हेलो प्रिंट करना है, ठीक है हमें, और उसके बाद में हमें क्या प्रिंट करनी है, टेस्ट की वैल्यू प्रिंट करनी है, तो वो भी हम यहाँ पर इस तरह से कर सकते हैं। मतलब आपको यहाँ पे कोई ब्लॉक्स जो कर्ली ब्रेसेस हैं वो लगाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। इसके बाद में नेक्स्ट हमारा क्या है, सपोज ये दोनों ही कंडीशन फॉल्स हो जाए तो हम क्या चाहते हैं, हैश else और फिर ओनली हाई प्रिंट हो जाना चाहिए, तो आप ये भी यहाँ पे लिख सकते हो, ठीक है ना। तो ये हमने लिख दिया, ओके। इसके बाद लास्ट में हमें क्या लिख देना है, एंड if लिख देना है टू इंडिकेट कि अब ये हमारा जो है conditional compilation का जो कोड है वो खत्म हो चुका है। तो अभी के केस में टेस्ट की वैल्यू क्या है, फाइव है। अब वही रूल्स बिल्कुल यही है कि अगर हमारा ये जो है रिजल्ट आता है, इस एक्सप्रेशन का जो कांस्टेंट एक्सप्रेशन का जो रिजल्ट आता है वो नॉन जीरो है मतलब ट्रू, अगर वो जीरो है मतलब फॉल्स ट्रीट किया जाएगा, ठीक है ना। तो अब यहाँ पर test is equals to equals to five, condition क्या है, ट्रू है, कंडीशन ट्रू है तो आउटपुट में टेस्ट आ जाएगा। अगर यहाँ पे आपने क्या दिया होता, सपोज आपने दिया होता फिफ्टीन दिया होता, तो उस केस में कंडीशन फॉल्स, कंडीशन फॉल्स, तो क्या प्रिंट हो जाता, ओनली हाई प्रिंट हो जाता। तो प्रिंट तो चलो हाई होगा, लेकिन कंपाइल भी ये वाले कोड्स होते ही नहीं उस केस में। आप चाहो तो कोई भी सिंटैक्स एरर यहाँ पे देके देख सकते हो। अब आपके माइंड में ये भी क्वेश्चन आएगा कि भाई जब टेस्ट की वैल्यू हम खुद ही तो यहाँ पे define कर रहे हैं, यूजर से थोड़ी ना पूछ रहे हैं जो भाई हमें बाद में चेक करना पड़े। तो मान लिया आपने बहुत बड़ा कोड लिख दिया है, ठीक है ना, यहाँ पे अब एंड टाइम पे आके आपका जो भी सपोज आपने जो भी यहाँ पे दिया है कि आ, कुछ अरे की साइज वगैरह ली है या कुछ भी लिया है, अब पूरा आपने कोड लिख दिया, अब आपके जो भी क्लाइंट है उन्होंने बोला कि नहीं हमारी जो टेस्ट की वैल्यू है ना वो हमको चेंज करनी है, तो आप पूरा कोड चेंज करने की बजाय आप सिर्फ क्या करोगे, ये चेंज करोगे, फिर जो भी हमारी कंपाइलेशन होगी उस वाले कोड के अकॉर्डिंग होगी, पूरा के पूरा कोड जो है वो कंपाइल होगा ही नहीं, ठीक है ना। तो ये इसका क्या है, एक यूज है।